असलम वलेकुम दिया सिक्स्त क्लास टूरेंट्स एक्सराइज नमबर 8.6 रखेंगे यह हमारा है लेक्चिन नमबर 612 का बेपार्ट अब हम इसमें करेंगे क्वेश्चिन नमबर वान हमने किया अब हम करेंगे क्वेश्चिन नमबर 4 क्वेश्चिन नमबर 4 है रानी हैड रुपीज 18.50 शी बॉट वन आइस क्रीम फॉर रुपीज 11.75 रानी के पास है साड़े 18 रुपे इसमें से उसने एक आइस क्रीम खरी दी 11 रुपीज और 75 पैसों में बताएए आप उसके पास कितने पैसे बागी रहते हैं रुब मोर्य.. और रुपेत red scrutरे क्वेश्थ और क्वेश्थ इस और क्वेश्बर स्य कितने लिब्र स्वेश्थ 20 रुपीज रusion cost of ice cream, cost of ice cream is Rs. 11.75. 5. Therefore, last मैं लिखेंगे, therefore, she, therefore, she, therefore, amount, therefore, amount, left is equal rupees, दोनों कमांज करेंगे, यहां से वान लाएंगे, यह बन गए टैन, तैन में से 5 निकालेंगे, 5, यहां रहेंगे, 4, यहां से वान लाएंगे, 14 में से 7 निकालेंगे, 7, decimal, यहां रहेंगे, 7, 7 में से वान निकालेंगे, 6, इसके पास, रहनी के पास, अब हैं टोटल पैसे, 6 रुपीज और 75 पैसे, अब इसके बाद हम करेंगे, question number, question number 5, Tina had 20 meter, 20 meter, 5 centimeter long cloth, she cut 4 meter, 50 centimeter cloth, or length of cloth from this for making a cotton, how much cloth is left with her, Tina के पास है, टोटल कपड़ा, 20 meter, 5 centimeter, उसने से इसमें काट लिया, एक cotton के लिए, परदे के लिए कपड़ा काटा, काटा हैं उसने, 4 meter, 50 centimeter, बताईए, आब उसके पास, कितना कपड़ा बागी रहा है, यह हमारा है, question number, यह हमारा है, question number 5, टोटल लेंगत, टोटल लेंगत ओफ दोटलोग, वह हैं 20 meter और 5 centimeter, यह हमारे इसको चेंज करेंगे सबसे पहले, मीटर सेंटी मीटर को बनाएंगी बीटर, 20 meter प्लस, इसको centimeter बनाने के लिए इसको डिवाइड करना पड़ेगा, यह भी बन गया अपनी जब, वह बन गया 20 meter प्लस 0.05, क्योंकि जब हम इसको डिवाइड करेंगे, और आप में डिवाइड भी खाऊंगी, 5 को डिवाइड करेंगे 100 से, बेसरवल की मदद से एक ही 0 मिलेगा, फिर और एक 0 और एक 0 की ज़ुरण है, 5 इंटो 100 बोगानेगा 500, इसका मतलब हमारे बास है, 0.05 meter, दोनों को एड़ कीजिए 20.05 meter, इतना कपड़ा उसके पास, टीना के पास है, अब इसमें से उसने कपड़ा थोड़ा सा निकाला परदा बनाने के लिए, लेंगत ओफ करचन, लेंगत ओफ करचन, इस इक वाल्टे, लेंगत ओफ करचन है, 4 meter, 50 cm, इस 50 cm को भी meters में चीज़ करेंगे, 4 meter plus 50 by 100, ही भी बन गया, meter, 4 meter plus, इसको जब दिवाइड करेंगे, वो निकले, 0.5 meter, आंसर निकलेगा, 4.5 meter, टोटल कबड़ा इतना है, और पारदे का कबड़ा इसमें से इतना काठा, अब प्वोश्चन है, आब उसके पास, कितना लेंगत का कबड़ा बाच गया, लास्ट मैं लिखेंगे, therefore, total, therefore, total, cloth, left, इसे पास, 20 meter, 20.05 meter, minus करेंगे, 4.5 meter, अगर आप यहाँ 0 लगाना चाहिए, तो लगा सकते हैं, दोनों को आप minus करेंगे, 5 वापस आएगा, 10 मैं से यहां से बान लाएंगे, यह बन गए 10, 10 मैं से 5 निकालेंगे, 5, यहां रह गया, 9, यहां से बान लाएंगे, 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 यहां से बान लाएं है 15.55 मेचा इसके बाद अब हम करेंगे question number question number करेंगे हम आप question number 7 सबसे बाले question number 7 पढ़ेंगे Akash bought vegetables weighting weighting 10 kg out of this 3 kg 500 gram is onions 2 kg 75 gram is potatoes and rest is potatoes tomatoes and potatoes what is the weight of the potatoes Akash bought as vegetable Akash ने सबजियां लाई 10 kg की 10 kg की सबजियां लाई उसमें से 3 kg और 50 gram onions है 2 kg और 75 gram tomatoes है और बाद जो weight of सबजियां हैं वो हैं potatoes बताएगे potatoes का बसन कितना है total weight of vegetables थोड़ा सा हट के लेखेंगे 10 kg थोड़ा सा हट के लेखेंगे 10 kg weight of weight of onions onions है 2 kg 75 gram weight of tomatoes वो है 2 kg onions का है 3 kg और 500 gram ट्री केजी और 500 gram टमेटोज का है टू केजी और सेवेंटी फाइफ ग्रैम पहले इन दोनों का टोटल करेंगे यह कितना बढ़िए ग्रैम फाइफ सेवेंफ फाइफ केजी फाइफ यहां पर हम ग्रैम्स को किलो ग्रैम बनाएगे फाइफ केजी फाइफ सेवेंफ फाइफ इवाइटले फाइफ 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 सेवेंफ फाइफ दिवाइद वाइट थाउजन कूंकि हमmeं पता है नेचरली पॉइंट आएगा और उसकी मादद से भी चार दिजित बनेंगी भी चार दिजित हैं पॉइंट सेवन पाइट इसको आप डिवाइड करना कीजिए दोनों को आप एड़ कीजिए वो निकलेगा 5.575 पीजिए अब हमारा कुश्चिन है वाट इस द वेच ओफ परटडो का वजन कितना है दो सबजिओं का वजन कितना है तो खुद पर खुद हमें निकलेगा कि वजन का वजन कितना है अब यही वजन हम इसमें से माइज करेंगे the weight of onions and tomatoes is equal to five point seven five five point five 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 seven five kg we have both the weight of potatoes is equal to ten point zero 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 five point five seven five two numbers minus here one one and then nine ten five five nine seven two nine five four point nine four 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 point four two five kg यह बज़न है potatoes का बागी questions इसी तरह से हैं आप यह सारी questions अपने rough copy पर पहले कीजिए फिर home work में उतारिए और हम मिलेंगे next वाले lecture में यह वैंज़त टब तक के लिए यह छब्या हाफेज़ए